Hello everyone, welcome back to online study zone. आज के इस video में हम बात करेंगे best 100 most important current affairs के बारे में, यानी कि जून 2020 का जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम इस video में कवर करने वाले हैं। और मैं आपके साथ टोटल 100 क्वेश्चंस कवर करूंगा जो कि काफ़ी अच्छे प्रश्न हैं। इससे बाहर आपके पेपर में कोई भी क्वेश्चंस नहीं पूछ जाएंगे, चाहे आप किसी भी Government Exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं। और ये सारे क्वेश्चन फ्रेंड्स Bilingual है तो आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगा। तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस video का फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, अगर आप इस पूरे video को देखते हैं तो चाहो आप सेट के थ्रू भी लगा सकते हैं। लास्ट में स्कोर अपना नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपने कितना स्कोर किया, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मध्य प्रदेश, ठीक है फ्रेंड्स। इन सभी क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी वीकली करंट अफेयर्स में कर चुके हैं, तो अगर आप वीकली करंट अफेयर्स नहीं देखे तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सारे क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो वीकली करंट अफेयर्स को फॉलो कर सकते हैं। तो फिलहाल इस video में हम लोग जो भी देखेंगे फ्रेंड्स, जहाँ भी इंपॉर्टेंट होगा वहाँ पर एक्सप्लेन मैं कर दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल देखिए क्या सेकंड क्वेश्चन क्या क्या है। पाई नाम का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वर्चुअल असिस्टेंस किसके द्वारा शुरू किया गया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी फ्रेंड्स एनपीसीआई। एनपीसीआई का मतलब national payments corporation of India, ठीक है फ्रेंड्स। एनपीसीआई ने हाल ही में एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट लॉन्च किया जिसे पाई नाम रखा गया। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, ठीक है। पेपर में पूछा जा सकता है कि एनपीसीआई का फुल फॉर्म तो मैंने आपको बता ही दिया, और इसका जो फाउंडेशन हुआ था यानी कि फाउंड हुआ था वो कब हुआ था, तो 2008 में याद रखेंगे। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में पड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए क्या कह रहा है कि अग्निप्रस्थ मिसाइल पार्क का आधारशिला कहाँ रखी गई है। अग्निप्रस्थ मिसाइल पार्क का आधारशिला रखी गई है आईएनएस कलिंग पे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, याद रखेंगे। संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2020 का विषय क्या है? देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये प्रत्येक वर्ष 29 मई को मनाया जाता है और इस वर्ष का विषय जो था वो था women in peace keeping a key to peace. Option number D यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या कह रहा है कि किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक को हाल ही में प्रतिष्ठित आविष्कारक ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आविष्कारक ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Rajiv Joshi. Option A will be correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कह रहा है कि विप्रो का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया। ठीक है फ्रेंड्स, नया सीईओ बनाया गया विप्रो के, वो कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, Thierry Delaporte. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अब बात करते हैं कि किसका स्थान ग्रहण करेंगे, तो फ्रेंड्स याद रखिएगा अबीद अली नमीचवाला का ये स्थान ग्रहण करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या है। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर के श्यामा प्रसाद मुखर्जी को मंजूरी दे दी है? यानी फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि किस पोर्ट का नाम बदल करके, किस पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदल करके जो नया नाम होगा उस पोर्ट का श्यामा प्रसाद मुखर्जी का रखा गया।
इसका करेक्ट आंसर होगा option number A Kolkata port trust. Option A will be correct answer, याद रखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए फ्रेंड्स, तो ताकि हमारी जो मेहनत हो वो सफल हो। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि हाल ही में जारी फोर्ब्स मैगजीन के अनुसार सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में शीर्ष स्थान किसे मिला है? इसका करेक्ट आंसर होगा option number D Roger Federer, जो कि आपको पता है कि काफ़ी फेमस टेनिस स्टार है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कह रहा है कि हाल ही में चर्चा में रहा नीमो बाजको जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? One of the most important questions, GK में भी पूछा जा सकता है, हो सकता है कि करंट में भी पूछा जा सके। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर का फ्रेंड्स लेह में, ठीक है, लेह में स्थित है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाता है। टेन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अजीत जोगी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे? अजीत जोगी जो अजीत जोगी जी जो थे वो फ्रेंड्स किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए छत्तीसगढ़। ठीक है, चौहत्तर वर्ष की आयु में इनकी हाल ही में निधन होगी दिल का दौरा पड़ने के कारण। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि मध्य प्रदेश से अलग होने के बाद जो छत्तीसगढ़ था उससे ये यानी कि दो हज़ार कह सकते हैं दो हज़ार में छत्तीसगढ़ अलग राज्य बना था, तो उस वक्त कह सकते हैं कि दो हज़ार ईस्वी में ये पहले जो कि सीएम चुने गए थे यहाँ के छत्तीसगढ़ के। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि विश्व तंबाकू दिवस दो हज़ार बीस का विषय क्या था? हाल ही में जो विश्व तंबाकू दिवस जो मनाया गया फ्रेंड्स, तो इस वर्ष का जो थीम था वो क्या था? इसका करेक्ट आंसर है option number B protecting youth. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है और ये प्रत्येक वर्ष इकतीस मई को मनाया जाता है, याद रखेंगे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या कह रहा है कि के फोन परियोजना का संबंध किस राज्य से है? के फोन परियोजना का संबंध किस राज्य से? तो इसका सीधा सा मतलब होगा ऑप्शन नंबर ए से, यानी फ्रेंड्स केरला से। ठीक है, कि अगर बात करें के फोन का फुल फॉर्म क्या है तो के का मतलब फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा केरल हो जाएगा और यहाँ पे एफ ओ एन का मतलब है फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क। ठीक है, जो कि राज्य के महत्वाकांक्षी परियोजनाओं को दिसंबर दो हज़ार बीस तक के लागू किया जाना है। ठीक है फ्रेंड्स, और इस परियोजना का लक्ष्य क्या होगा तो राज्य में ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क वाले जो भी फ्रेंड्स स्थान होंगे, घर हो या फिर कार्यालय हो, उससे जोड़ना है। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या कह रहा है, किस राज्य सरकार ने रोजगार सेतु ऐप लॉन्च किया? हाल ही में रोजगार सेतु ऐप किस सरकार ने लॉन्च किया? तो right answer will be option number A यानी कि मध्य प्रदेश। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि भारतीय कुश्ती महासंघ यानी कि डब्ल्यू एफ आई ने पहलवान विनेश फोगाट का नाम किस अवार्ड के लिए भेजा है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी फ्रेंड्स खेल रत्न पुरस्कार के लिए। Option A will be correct answer. और यहाँ पे बात करें अगर विनेश फोगाट किस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो इस चीज़ को याद रखेंगे, ये हरियाणा से बिलोंग करते हैं। ठीक है, option A will be correct answer. अगला पॉइंट देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि अश्विनी भाटिया को हाल ही में किस भारतीय बैंक के नए प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शंस नंबर यहाँ पे फ्रेंड्स सी बिल्कुल करेक्ट आंसर एसबीआई। ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नए प्रबंध निदेशक के रूप में इनके नियुक्त किया गया। ठीक है, अगर बात करें कि किसका स्थान ग्रहण करेंगे तो ध्यान रखिएगा पीके गुप्ता का स्थान ये ग्रहण करेंगे। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि हाल ही में रानी रामपाल को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया, वह किस खेल से जुड़ी है?
तो सभी को पता होगा कि रानी रामपाल कौन है फ्रेंड्स, ये हॉकी की, हाँ, भारतीय हॉकी टीम की कैप्टन भी है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए क्या कह रहा है, किस संगठन ने रियल टाइम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट यानी कि आरटीएम लॉन्च किया? तो हाल ही में इसको लॉन्च किया गया, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी फ्रेंड्स भारतीय ऊर्जा विनिमय। Option D will be correct answer. ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किस राज्य ने मिशन फतेह अभियान शुरू किया? तो मिशन फतेह स्टार्ट किया गया था पंजाब के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि एमएसएमई का समर्थन करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बी बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि चैंपियंस पोर्टल। और यहाँ पे मैंने चैंपियंस का फुल फॉर्म लिख रखा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। Creation and harmonious application of the modern process for increasing the output and national strength. Option number यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है और इस फुल फॉर्म को भी आप याद रखिएगा, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि उद्योग के किस वर्ग के लिए मुद्रा शिशु ऋण की घोषणा की गई है? मुद्रा शिशु ऋण की घोषणा फ्रेंड्स किस उद्योग वर्ग के लिए की गई है, उद्योग के किस वर्ग के लिए की गई है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लघु उद्योग। अब मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि इसका मेन पर्पस क्या है। तो देखिए सरकार ने मुद्रा शिशु ऋण योजना के तहत कुछ जो कुटीर उद्योग और छोटे व्यवसाय के जो लोग हैं उनके लिए फ्रेंड्स 1500 करोड़ रुपए की ब्याज सबवेंशन योजना शुरू की है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, लघु उद्योग करेक्ट आंसर हो जाता। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने प्रत्येक वर्ष मानसून के बाद आने वाले स्वाइन फ्लू या फिर मौसमी इन्फ्लुएंजा का मुकाबला करने के लिए राज्यव्यापी टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए यानी कि Haryana. Option A will be correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या है, कौन सा बैंक वीडियो के जरिए केवाईसी स्वीकार करने वाला देश का पहला बैंक बन गया? यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब ये हुआ कि कौन सा बैंक है जो कि वीडियो के जरिए केवाईसी स्वीकार करने वाला, ठीक है, केवाईसी का मतलब नो योर कस्टमर होता है, क्योंकि पेपर में अक्सर ये भी पूछा जाता है इसका फुल फॉर्म, तो याद रखिएगा। फिलहाल बात करें इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर का तो Kotak Mahindra bank, option C यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए क्या है कि विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर तो आप सभी को पता ही होगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, 5 जून को। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, थीम इसका क्या था? तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसका जो थीम था इस वर्ष का याद रखिएगा सेलिब्रेशन बायोडाइवर्सिटी। ऑप्शंस यहाँ पे जो कि सी करेक्ट आंसर है पंद्रह सॉरी पाँच जून। ठीक है, पहली बार कब मनाया गया था? 1974 में। आगे बढ़ते हैं। चक्रवात निसर्ग जो हाल ही में महाराष्ट्र और गुजरात में आया है, निसर्ग जो नाम दिया गया था फ्रेंड्स ये किसके द्वारा सुझाया गया था? ये जो नाम दिया गया था ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा बांग्लादेश। ठीक है फ्रेंड्स, अगर हम बात करें थाईलैंड के बारे में तो देखिए आपको पता होगा कि हाल ही में जो कि अम्फान नाम का एक जो कि चक्रवात आया था जिसको सुपर साइक्लोन का नाम भी दिया गया था, तो इसका नाम थाईलैंड ने दिया था अम्फान। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि अस्पतालों में बेड को ट्रैक करने के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कौन सा ऐप लॉन्च किया?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी यानी कि Delhi corona. Option number B right answer है। क्वेश्चन नंबर 26 में देखिए क्या कह रहा है कि किस भारतीय राज्य ने अपनी तरह की पहली राज्य स्वास्थ्य रजिस्टर परियोजना शुरू करने का प्रस्ताव रखा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि कर्नाटक की सरकार ने। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला पॉइंट क्या बनते हैं कि भारत ने किस देश के साथ पर्यावरणीय क्षेत्रों के सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि यहाँ पर पर्यावरणीय क्षेत्रों में सहयोग के समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया जो कि भूटान के द्वारा। ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला पॉइंट देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि Rajiv Topno. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 29, किस राज्य की पुलिस द्वारा हाल ही में स्पंदन अभियान शुरू किया गया? स्पंदन अभियान स्टार्ट किया गया था छत्तीसगढ़ के पुलिस के द्वारा। Option number C correct answer होगा। अब बात करते हैं कि स्पंदन अभियान में है क्या। तो देखिए फ्रेंड्स, अभियान के तहत राज्य की पुलिस आत्महत्या के मामलों की जांच करने के लिए अपने कर्मियों के मानसिक तनाव और अवसाद की जांच करेगी। इसके लिए स्टार्ट किया था स्पंदन योजना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 30, किस वैज्ञानिक को 2020 के लिए क्रिस्टोफर मैरियक्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में क्रिस्टोफर मैरियक्स पुरस्कार से 2020 का ये सम्मान किसे दिया गया? तो K A Karim. Option number friends B बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और इसको आप कह सकते हैं फ्रेंड्स क्वासिया अब्दुल करीम। ठीक है, के नहीं क्यू ए करीम होना चाहिए था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है, वर्ष 2020 के ई वाई वर्ल्ड इंटरप्रेन्योर किसे चुना गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा। Option A will be correct answer Kiran Mazumdar Shaw. Option यहाँ पे ए करेक्ट हो जाता है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि 2014 में कोटक महिंद्रा बैंक, कोटक महिंद्रा के जो उदय कोटक हैं उनको, और 2005 में इन्फोसिस के नारायण मूर्ति जो है उनके बाद ये पुरस्कार जीतने वाली तीसरी जो कि भारतीय बन जाते हैं। इस चीज़ को याद रखेंगे किरण मजुमदार शाह। ऑप्शन ए यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से आपको याद होना चाहिए, करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला पॉइंट देखिए क्या है कि हाल ही में मनाए गए विश्व पर्यावरण दिवस किस देश में आयोजित किया गया? तो जिस तरह से हम लोगों ने देखा कि 5 जून को प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और इस वर्ष जो आयोजन किया गया फ्रेंड्स वो कोलंबिया में आयोजन किया गया था जर्मनी के सहयोग से। तो ये दोनों पॉइंट्स आप याद रखेंगे। ठीक है, 2018 में भारत ने इसकी जो कि फ्रेंड्स आयोजन भारत में किया गया था और 2019 में इसका आयोजन जो कि चाइना ने किया था। तो ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे, हो सकता है कि पेपर में पूछ ले। 2022 में एएफसी महिला एशियाई कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भारत करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अगला पॉइंट देखिए क्या है, हाल ही में सुर्खियों में रही नई पहल स्वदेश का उद्देश्य क्या है?
क्या है इस क्वेश्चन का राइट आंसर? स्वदेश का उद्देश्य होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी यानी कि रोजगार सृजन से। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मैं आपको बता दूं कि स्वदेश का फुल फॉर्म क्या है, skilled workers arrival database for employment support. ठीक है फ्रेंड्स, इस पहल की जो शुरुआत होगी वह वंदे भारत मिशन के तहत किया जाएगा और इस पहल का उद्देश्य ये है कि विदेशों से जो लौटने वाले भारतीय हैं उनके डे-, डेटाबेस के आधार पर, उनके कौशल और अनुभवों के आधार पर एक तैयार करना और साथ ही साथ उनको जो कि रोजगार दिया जाएगा। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए क्या, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 7 जून को। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रिचर्ड डॉनिक्स पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले भारतीय कौन बने? हाल ही में रिचर्ड डॉनिक्स जो पुरस्कार है इससे सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बने और ये बने हैं Javed Akhtar. Option B will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, एल और कोलंबिया विश्वविद्यालय द्वारा जारी पर्यावरण सूचकांक 2020 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या? ऑप्शन नंबर डी यानी कि डेनमार्क। डेनमार्क बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर पर लग्जमबर्ग रहा, थर्ड नंबर पर स्विट्जरलैंड है। अगर हम बात करें कि भारत की स्थिति क्या रही, देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये जो रिपोर्ट होती है प्रत्येक 2 वर्ष पे जारी किया जाता है और 2018 में भारत की जो रैंकिंग थी 177 थी, 180 देशों की सूची में भारत की 77 रैंक थी। और इस वर्ष अगर हम बात करें कि 2020 में ये रैंकिंग जो भारत की कितनी मिली है तो 168 मिली है। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या, हाल ही में किस देश ने बिजली क्षेत्र में भारत के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो बिजली के क्षेत्र में भारत के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर डेनमार्क ने किया, आप इस चीज़ को याद रखेंगे। ठीक है, ऊपर में हम लोगों ने देखा था पर्यावरण के क्षेत्र में भूटान हुआ था, तो यहाँ पे आपको याद रखना कि बिजली के क्षेत्र में जो समझौता हुआ है वह डेनमार्क के साथ हुआ है। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि कर्नाटक सरकार ने किस व्यक्ति के नाम पर बेंगलुरु के यलहंका फ्लाईओवर का नाम रखने का निर्णय लिया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स बिल्कुल करेक्ट है D, Vinayak Damodar Savarkar. Option number D correct answer होगा। इनकी जयंती फ्रेंड्स प्रत्येक वर्ष 28 मई को मनाई जाती है, ये पॉइंट आप याद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या बन रहा है कि 2022 में राष्ट्रीय खेलों के उनचालीसवें संस्करण की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? उनचालीसवें राष्ट्रीय खेलों का मेजबानी मेघालय को करने की सौंपी गई है, इसलिए ऑप्शन यहाँ पे एक करेक्ट हो जाता है, याद रखेंगे। फ्रेंड्स अगर आपको मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, अगर आपने हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड की गई है जो कि पिछले 6 महीने के यानी कि जनवरी से लेकर के जून तक के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, टॉप 100 क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस किया हूं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल देखिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में भारत सरकार ने जया जेटली टास्क फोर्स का गठन किया, वह किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स सी यानी कि महिलाओं और बाल विकास के मुद्दे से। ठीक है, option C will be correct answer. अगला पॉइंट देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि प्रवाल त्रिभुज दिवस 2020 का विषय क्या है?
प्रत्येक वर्ष ये 9 जून को मनाया जाता है फ्रेंड्स, और इस वर्ष का जो थीम था working together towards a plastic free coral triangle. Option number यहाँ पे बी करेक्ट हो जाता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि किस संगठन ने वर्ष 2020 के लिए वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट जारी की है? इसका करेक्ट आंसर होगा विश्व bank. Option A right answer हो जाता है। विश्व बैंक की स्थापना 1945 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में पड़ता है। अध्यक्ष वर्तमान में बात करें तो अमेरिका के हैं डेविड मालपास, जो कि यूएसए से बिलोंग करते हैं, और ये फ्रेंड्स विश्व बैंक के तेरहवें अध्यक्ष हैं। ये बहुत अच्छा प्रश्न है, याद रखिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि महासागर के सबसे गहरे बिंदु तक पहुंचने वाली पहली महिला कौन बन गई है? सबसे गहरे गर्त की बात करें तो क्या होता है, आपको पता है कि मेरियाना ट्रेंच, ठीक है, और जिसको चैलेंजर चैलेंजर गर्त के नाम से भी जानते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Kathy Sullivan. Option D will be correct answer. अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि संपर्क रहित हवाई यात्रा के लिए किस संस्था ने फ्लाईजी लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है IIT Guwahati. Option B will be correct answer. IIT Guwahati ने फ्रेंड्स संपर्क रहित हवाई यात्रा के लिए एक जो कि फ्रेंड्स फ्लाईजी लॉन्च किया। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। फ्लाईजी जो कि एप्लीकेशन को छात्रों ने एक फ्रेंड्स स्टार्टअप के अंतर्गत विकसित किया, ये भी आप याद रखिएगा। हाल ही में भारत के नशा विशिष्ट लोक सेवा पदक से किसे सम्मानित किया गया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा friends option number B Ranjit Kumar को। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जो कि केरल राज्य से बिलोंग करते हैं। ठीक है, ये दूसरे व्यक्ति बन गए। और पहले व्यक्ति के बारे में बात करें कि इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति कौन थे, तो आर के चेट्टी पंडीपति। ऑप्शंस आप ये देख रहे हैं जो कि पहले व्यक्ति थे, ठीक है, और ये सेकंड व्यक्ति बन चुके हैं। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने देश के शैक्षिक संस्थाओं के लिए राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क जारी किया। इस सूची में कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि आईआईटी मद्रास। ठीक है, आईआईटी मद्रास बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सेकंड रैंक पे बात करें तो यहाँ पे बेंगलुरु आप सेकंड नंबर पे रख सकते हैं, थर्ड नंबर पे फ्रेंड्स दिल्ली है और फोर्थ नंबर पे बॉम्बे है। तो ये सभी पॉइंट्स भी आप याद रखिएगा। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि अनन्या की संस्था द्वारा विकसित एक कीटाणुनाशक स्प्रे है। हाल ही में अनन्या नाम से एक फ्रेंड्स कीटाणुनाशक स्प्रे विकसित किया गया और ये किसने विकसित किया? तो राइट आंसर होगा option number D, defence institute of advance technology. Option D will be correct answer. ठीक है, जो कि पुणे में स्थित है। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि विश्व बाल श्रम निषेध दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? World day against child labour is celebrated on, प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो 12 जून बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है, हाल ही में हल्द्वानी में एक जैव विविधता पार्क खोला गया, ये किस राज्य में स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, हल्द्वानी जो पड़ता है ये उत्तराखंड में पड़ता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है friends, option A will be right answer.
नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि ऑपरेशन डेजर्ट चेज जो हाल ही में खबरों में देखा गया था, यह एक क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा एक एंटी जासूसी ऑपरेशन, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, याद रखेंगे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोगों ने 50 क्वेश्चंस कवर कर चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि मेडिकल क्षेत्र में इंटरनेट ऑफ थिंग तकनीक का उपयोग करने वाला यह विश्व का पहला रोबोट कौन सा है? इसका राइट आंसर है कोरोबॉट, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा कोरोबॉट, ऑप्शन बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 देखिए क्या है कि हाल ही में किस राज्य ने घर घर निगरानी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पंजाब। ठीक है फ्रेंड्स, पंजाब की सरकार का उद्देश्य ये है कि कोविड नाइन्टीन के शुरुआती संक्रमण लक्षण का पता लगाने और संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए इस उपकरण का जो कि इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि किस शहर के रेलवे स्टेशन ने रॉबर्ट कैप्टन अर्जुन लॉन्च किया? तो एक रॉबर्ट लॉन्च किया गया जिसका नाम रखा गया कैप्टन अर्जुन, और ये किस रेलवे स्टेशन पे लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर होगा Pune railway station, option A will be correct answer. ठीक है, सर्विलांस और स्क्रीनिंग की गहनता के लिए पुणे के आरपीएफ के द्वारा एक फ्रेंड्स ये रोबोट लॉन्च किया जिसका नाम रखा गया कैप्टन अर्जुन। ठीक है, इस रोबोट को क्या किया जाएगा कि यात्रियों को ट्रेन में चढ़ने से पहले और असामाजिक तत्वों पर नजर रखने के लिए लॉन्च किया गया। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि विश्व रक्तदान दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष विश्व रक्तदान दिवस जो मनाया था वो 14 जून को मनाया था, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और ये पूछा जा सकता है प्रत्येक वर्ष कब से मनाया जा रहा है, तो 2004 से इसको मनाया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में नासा ने पहली बार किस महिला को स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया? इसका राइट आंसर होगा option number C Kathy Lueders, option number C right answer है। ठीक है, कैथी सुलिवान का नाम हम लोगों ने देखा था, ये भी अमेरिका से ही बिलोंग करती है और ये हाल ही में दुनिया के सबसे गहरे स्थान बिंदु पर पहुंचने वाली जो कि दुनिया के पहली ऐसी महिला बन गई है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम कितने स्थान पर कायम है? तो हाल ही में फीफा की रैंकिंग जारी की गई थी जून में, तो और इसकी जो फ्रेंड्स रैंकिंग रही भारत की 108वीं रैंक रही। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 जीता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि doctor Ratan Lal, option A will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि विश्व खाद्य पुरस्कार जो होता है यानी फ्रेंड्स विश्व खाद्य पुरस्कार कृषि के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के बराबर माना जाता है, ये पॉइंट आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या करें कि विश्व रक्तदाता दिवस 2020 का थीम क्या था, विषय क्या था? जैसा कि हम लोगों ने ऊपर में देखा प्रत्येक वर्ष 14 जून को मनाया जाता है। ठीक है, और इसके बारे में बात करें इसका थीम क्या था, तो save blood save lives, option A will be correct answer याद रखेंगे।
अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि किस संगठन ने ई गवर्नेंस को बेहतर बनाने के लिए अपने 500 से अधिक कार्यालयों में ई ऑफिस एप्लीकेशन लॉन्च किया। तो हाल ही में ई ऑफिस एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि किस राज्य ने राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों के वरिष्ठ नागरिकों के लिए पंचवटी योजना शुरू की है? तो पंचवटी योजना किस राज्य के सरकार के द्वारा शुरू की गई है वरिष्ठ नागरिकों के लिए? तो right answer will be option B Himachal Pradesh. ठीक है, हिमाचल प्रदेश से एक क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट ये बन सकता है फ्रेंड्स कि हाल ही में जो वो कौन सा राज्य जो कि 100% एलपीजी कवरेज पूरा कर लिया है, तो वो है हिमाचल प्रदेश ही, याद रखेंगे। अगला पॉइंट देखिए, किस राज्य में थैंक मॉम नामक वृक्षारोपण अभियान शुरू किया गया था? हाल ही में थैंक मॉम नामक वृक्षारोपण अभियान मध्य प्रदेश में स्टार्ट किया गया था। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस देश के मानव रहित सबमर्सिबल हाइदो वन ने विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का कीर्तिमान बनाया? जो हाइदो वन फ्रेंड्स आप देख रहे हैं, हाइदो वन मानव रहित सबमर्सिबल है और ये चाइना का है। ऑप्शन बी राइट आंसर है, जो कि विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का कीर्तिमान बनाया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि हाल ही में किस पहले अरब देश ने अपना मंगल मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है? तो हाल ही में जून में ये घोषणा की गई थी, लेकिन इसका जो लॉन्चिंग किया गया हाल ही में किया गया, जुलाई के जस्ट अभी एक दो दिन में हुआ है। ठीक है, तो ये किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन नंबर डी फ्रेंड्स संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। और इसका पूछा जा सकता है इसका नाम क्या था, यानी कि इस मंगल मिशन का नाम क्या था? तो इसका नाम रखा गया होप मार्स मिशन। ठीक है, होप मार्स मिशन। और इसमें किसके सहयोग से ये लॉन्च किया जाएगा? तो जापान के सहयोग से लॉन्च किया गया, ये भी आप याद रखिएगा। निम्न में से किस देश के क्रिकेटर के क्रिकेट टीम के दिग्गज बल्लेबाज मैट पूरे, ठीक है, मैट पूरे का हाल ही में निधन हो गया। तो right answer will be option B friends, यानी कि न्यूजीलैंड। ठीक है, न्यूजीलैंड करेक्ट आंसर हो जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला पॉइंट देखिए क्या है। I am Vijayan जिन्हें पद्मश्री के लिए भी अनुशंसित किया गया वह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो I am Vijayan का संबंध जो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स यहाँ पे ए, यानी कि फुटबॉल से वो संबंध रखते हैं। ठीक है, 2003 में इनको अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और साथ ही साथ उन्नीस सौ तिरानवे, संतानवे और निन्यानवे में प्लेयर ऑफ द ईयर के रूप में भी सम्मानित किया गया था। इस वजह से ये काफ़ी फेमस थे। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य से शुरू की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स बिहार। ठीक है, बिहार के खगड़िया जिले से इसको स्टार्ट किया गया था। ठीक है, ये चीज आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है कि हाल ही में क्लारा एंड द सन्स उपन्यास की घोषणा की है, इसके लेखक कौन है?
क्लारा एंड द सन्स उपन्यास की घोषणा की जा चुकी है और इसके जो लेखक है ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा Kazuo Ishiguro. Option D will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। पचहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? पचहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा Volkan Bozkir. Option B right answer है। एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं फ्रेंड्स कि ये वोल्कान बोजकीर हैं कौन, तो तुर्की की ये राजनयिक है और सितंबर में होने वाले पचहत्तरवें सामान्यवाद में ये अध्यक्ष के रूप में अध्यक्षता करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि प्रत्येक वर्ष विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये प्रत्येक वर्ष ऑब्जर्व किया जाता है सत्रह जून को, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है सत्रह जून। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में भारत का पहला गैस गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म कौन लॉन्च करेंगे? तो गैस के जो प्रधानमंत्री होंगे वही करेंगे, यानी कि Dharmendra Pradhan. Option number D correct answer हो जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। डोपिंग के आरोप में हाल ही में चार साल के प्रतिबंधित की गई गोमती मारीमुत्तु एक खाली स्थान है। गोमती जो मारीमुत्तु है वो क्या है फ्रेंड्स? तो ये एक एथलीट है, धावक है, रनर है। ऑप्शन नंबर कह सकते हैं सी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ठीक है, 2019 में दोहा कतर में आयोजित फ्रेंड्स 2019 एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप में महिलाओं की 800 मीटर दौड़ में इन्होंने अपना पहला स्वर्ण पदक जीता था, लेकिन फ्रेंड्स बदकिस्मती ये कि अब इनसे ये वापस ले लिया गया। ठीक है, और पूछा जा सकता है ये किस स्टेट से बिलोंग करती है, तो याद रखिएगा ये तमिलनाडु की रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए क्या है कि देश में खनिज और खनन क्षेत्र में अनुसंधान और विकास के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? हाल ही में पोर्टल लॉन्च किया Satyabhama, Satyabhama. Option number A right answer है, सत्यभामा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखिए, नेपच्यून के चंद्रमा ट्राइटन का पता लगाने के लिए नासा द्वारा प्रस्तावित मिशन का नाम क्या है? तो नेपच्यून का जो चंद्रमा होगा जिसका नाम क्या है ट्राइटन, इसका पता लगाने के लिए नासा ने एक मिशन को प्रस्तावित किया और इसका नाम क्या रखा है Trident. Option number B right answer है ट्राइडेंट। क्लियर, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्या है कि विश्व शरणार्थी दिवस 2020 का विषय क्या था? प्रत्येक वर्ष फ्रेंड्स ये कब मनाया जाता है? तो 20 जून को मनाया जाता है, ये आप याद रखिएगा, प्रत्येक वर्ष 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है और इसका right answer every action counts. Option A will be right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का विषय क्या है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी प्रत्येक वर्ष 21 जून को मनाया जाता है और इस वर्ष का जो थीम था बहुत ही सिंपल, आप इसको हमेशा याद रख सकते हैं, yoga for health, yoga at home. ठीक है, योगा एट होम। आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्या कह रहा है, कौन सा राज्य अपने छात्रों के लिए प्ले लिटिल स्टडी लिटिल योजना शुरू किया? स्टडी लिटिल प्ले लिटिल जो योजना स्टार्ट करी गई है फ्रेंड्स की गई है त्रिपुरा के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। त्रिपुरा के लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो इसी योजना को वहाँ के लैंग्वेज में कहा जाता है एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना। ठीक है, ऐसे भी पूछा जा सकता है तो आप इसको याद रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि हाल ही में अंबुबाची मेला कोविड नाइन्टीन के कारण रद्द कर दिया गया, यह किस राज्य में आयोजन किया जाता है? प्रत्येक वर्ष आयोजन किया जाता है अंबुबाची मेला, जिसको हाल ही में रद्द कर दिया गया, इस वर्ष नहीं हुआ। तो ये होता है फ्रेंड्स असम में, ठीक है, असम में कामाख्या मंदिर में जो कि अंबुबाची मेला का आयोजन किया जाता है। और 1565 के बाद से अब तक का ये रिकॉर्ड था कि इसे कभी रद्द नहीं किया गया था, लेकिन कोविड नाइन्टीन ने हर रिकॉर्ड को तोड़ रखा है, इस बार ये नहीं किया गया, इसका बंद किया गया था, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए क्या है कि हाल ही में किसने भारत की पहली चलती फिरती लैब यानी कि आई लैब वैन की शुरुआत की गई है? तो आई लैब वैन की शुरुआत किसके द्वारा की गई है फ्रेंड्स? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हर्षवर्धन, ठीक है, डॉक्टर हर्षवर्धन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है, इस चीज़ को याद रखेंगे। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि हाल ही में किस फुटबॉल संघ ने 2023 महिला वर्ल्ड कप की मेजबानी की दावेदारी से हटने की घोषणा की है? इसका राइट आंसर है Japan. Option A will be correct answer, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स क्या दिया है कि विजडन इंडिया के एक पोल के अनुसार पिछले 50 वर्ष में सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर, सर्वश्रेष्ठ टेस्ट क्रिकेटर का पोल किस खिलाड़ी ने जीत लिया है? इसका राइट आंसर होगा Rahul Dravid. Option D will be correct answer. इस पोल में फ्रेंड्स कुल 11,400 लोगों ने वोटिंग की थी, जिसमें फ्रेंड्स बावन परसेंट वोट जो था इन्हें मिला था राहुल द्रविड़ को और 48% सचिन तेंदुलकर को दिया गया था। और एक क्वेश्चन याद रखिएगा, राहुल द्रविड़ को किस नाम से जाना जाता है जो कि फेमस है, और इन्हें फ्रेंड्स द वाल के नाम से जाना जाता है, ठीक है, द वाल। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्या कह रहा है कि किस भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता ने साल 2020 के जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीत लिया है? इसका राइट आंसर होगा option number A Amartya Sen. Option A will be correct answer. इनको नोबेल प्राइज कब दिया गया था? 1998 में लिया गया था, सॉरी इनको दिया गया था, ये पॉइंट याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि हाल ही में किस देश ने भारत के बाहर पहली योग यूनिवर्सिटी खोलने की आधारशिला रखी है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number C America. Option C will be correct answer. यहाँ से कुछ पॉइंट्स आपको याद रखने होंगे फ्रेंड्स, जैसे कि ये जो खोला जाएगा यूनिवर्सिटी कहाँ पे खोला जाएगा, तो अमेरिका के लॉस एंजल्स में खोला जाएगा, जिसका नाम क्या रखा जाएगा? विवेकानंद योग विश्वविद्यालय, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, हाल ही में किस नाम से पाकिस्तान ने पहला हिंदू मंदिर बनाने की आधारशिला रखी है? हाल ही में फ्रेंड्स पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में एक पहला हिंदू मंदिर बनाने की जो आधारशिला रखी गई, और ये जो मंदिर होगा श्री कृष्ण मंदिर होगा। Option number A right answer होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्या बनता है कि legend of Suheldev the king who saved India पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Legend of Suheldev the king who saved India के जो लेखक हैं वो कौन है? तो इसका right answer Amish Tripathi. Option D will be correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की है? तो हाल ही में इंदिरा रसोई योजना की स्टार्टिंग राजस्थान के सरकार के द्वारा की गई है, इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट आंसर होगा। सरकार ने समाज के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए फ्रेंड्स पौष्टिक और स्वस्थ भोजन प्रदान करने के लिए इस योजना की स्टार्ट की थी, ये आप याद रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं और किस देश ने अपने बोइदो सैटेलाइट सिस्टम का प्रक्षेपण पूरा किया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चाइना। ठीक है फ्रेंड्स, चाइना याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने गोधन न्याय योजना शुरू करने का फैसला लिया था? इसकी फैसला जन सॉरी जून में ही की जा चुकी थी, लेकिन इसकी स्टार्टिंग फ्रेंड्स हाल ही में जनवरी सॉरी क्या यार मैं जनवरी बार बार बोल रहा हूँ, जून में इसकी घोषणा की थी, लेकिन इसकी जो शुरुआत की वो जुलाई में की गई है। ठीक है, और इस योजना के अंतर्गत हुआ क्या था? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, यानी कि छत्तीसगढ़ की सरकार ने फ्रेंड्स किसानों से दो रुपये प्रति किलो के दर से गोबर खरीदने की बात की थी। ठीक है, ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि साल 2023 में होने वाले महिला विश्व कप फुटबॉल के लिए ऑस्ट्रेलिया और किस देश की संयुक्त मेजबानी मिली है? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की संयुक्त मेजबानी मिली है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है। हाल ही में देविका और पुंजा ब्रिज का उद्घाटन किया गया, वह किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो इस करेक्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा देविका और पुंजा जो फ्रेंड्स ब्रिज है इसका उद्घाटन किया गया जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट आंसर हो जाता है। यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि देविका जो पुल है ये जम्मू कश्मीर के उधमपुर जिले में स्थित है और जबकि पुंजा जिले पुंजा पुल के बारे में बात करें तो ये डोडा जिले में पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, डोडा जिले में। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि हरिता हरम कार्यक्रम किस राज्य से संबंधित है? हरिता हरम कार्यक्रम का संबंध जो कि तेलंगाना राज्य से पड़ता है, ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस जो कि इस कार्यक्रम के अंतर्गत क्या हुआ कि हरिता हरम राज्य में वृक्षों की संख्या को बढ़ाने के लिए तेलंगाना द्वारा जो कि क्रियान्वित एक वृक्षारोपण कार्यक्रम है और इसका आयोजन फ्रेंड्स ये पहले भी किया जा चुका था, इस वर्ष का ये छठा कार्यक्रम था, ये चीज़ आप याद रखेंगे। इसकी स्टार्टिंग 2015 में ही की गई थी। किस राज्य में 50 लाख साल पुराना स्टेगोडॉन प्रजाति के हाथी का जीवाश्म मिला है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे उत्तर प्रदेश। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बी बिल्कुल करेक्ट होगा, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में 50 लाख साल पुराना फ्रेंड्स जो कि मिला है, इस चीज़ को आप याद रखेंगे, हाथी का जीवाश्म। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय नौसेना ने हाल ही में एक उन्नत एंटी टारपीडो डिकॉय सिस्टम मारिच को शामिल किया है, यह किसके द्वारा विकसित किया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी फ्रेंड्स रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में खबरों में देखा गया एक्सॉन किससे संबंधित है? एक्सॉन का संबंध किससे है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नागालैंड का एक किडवित जो कि सोयाबीन की एक प्रजाति है, ये कह सकते हैं। ठीक है, नागालैंड में एक किडवित soybean, option A will be correct answer. Next question क्या कह रहा है कि के संजीता चानू को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, वह किस खेल से संबंधित है? तो के संजीता चानू का संबंध फ्रेंड्स किससे? तो राइट आंसर होगा भारोत्तोलन यानी कि weight lifting, option A will be correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? अगर हम बात कर रहे हैं जून के महीने में, और जून के महीने के बाद में फ्रेंड्स अगर 5 जून के बारे में ना बात करें और राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून के बारे में बात ना करें तो ये तो हो ही नहीं सकता। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स अगर बात पूछ ले कि विश्व जो कि विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है तो 20 अक्टूबर को, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। पीसी महालनोबिस की जयंती पर यह मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, पाकिस्तान, चीन और आज़ाद कश्मीर के बीच 1124 मेगावाट की कुल कोहाला हाइड्रो पावर परियोजना पर हस्ताक्षर किए गए। यह परियोजना किस नदी पर निर्मित है? यानी फ्रेंड्स आपको ये बताना कि कोहाला हाइड्रो पावर परियोजना किस नदी पर निर्मित है। इसका राइट आंसर है option number B Jhelum. Option B will be correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कौन सा मंत्रालय 28 जून से 12 जुलाई 2020 तक संकल्प पर्व मना रहा है? तो संकल्प पर्व जो मनाने का जो कि फ्रेंड्स मंत्रालय है वो सांस्कृतिक मंत्रालय, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता है। फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट एक बार फिर से करता हूं फ्रेंड्स कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको हर मंथ का करंट अफेयर्स इस तरह से कराता हूँ। हर संडे को मॉर्निंग में आपको वीकली करंट अफेयर्स भी दिए जाते हैं, तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप जरूर करेंगे। तो फिलहाल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत के लिए अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि के के वेणुगोपाल, ठीक है फ्रेंड्स। हम ये नहीं कह सकते हैं इन्हें फ्रेंड्स नियुक्त किया गया, आप ये कहिएगा कि इन्हें पुनः नियुक्त किया गया, ठीक है, यानी कि इनका एक कार जो कि इनका कार्यकाल जो का फिर से एक साल के लिए बढ़ा दिया गया। आई होप कि आप ये बात समझ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहे हैं कि किस संस्था द्वारा प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस के साइंस में विश्व की पहली ऑनलाइन बीएससी डिग्री लॉन्च की है? तो ऑनलाइन बीएससी डिग्री सबसे पहला किसके ने लॉन्च किया? तो आईआईटी मद्रास ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि भारत का पहला प्लाज्मा बैंक किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला प्लाज्मा जो बैंक होगा फ्रेंड्स ये किस राज्य में जो कि स्थापित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आप इसको क्यूज क्वेश्चंस को लेकर चलिए और नीचे कमेंट्स करके बताइए कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। बाकी महीने के करंट अफेयर्स आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारे महीने की करंट अफेयर्स भी मिल जाएगी, ठीक है। और लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स भी देख सकते हैं और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.